जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. Bangladesh एक संस्कृत नाम है। बांग्लादेश जो नाम है वो भारत की तरफ से दिया गया है। तो मेरे हिसाब से जो हमारे बांग्लादेशी लोग हैं उनको मैं एक एक छोटी सी एडवाइस देना चाहता हूं। आप सब कुछ चेंज कर रहे हैं, अपना नाम भी चेंज करिए और अपना नाम अभी वापस लाके ईस्ट पाकिस्तान कर लीजिए, क्योंकि जिस तरह की हरकतें आप कर रहे हैं वहां पर, आप पाकिस्तान से कोई कम नहीं है। ये मैं क्यों बोल रहा हूं आपको, मैं दो चार चीजों बताने के बाद मैं आपको I will establish the factor. सबसे पहले मैं बताऊंगा कि बांग्लादेश यूनिवर्सिटी में एक, ढाका यूनिवर्सिटी में एक प्रोफेसर हैं जिनका नाम है शाहिदुज़्ज़मान, जो बोलते हैं कि बांग्लादेश को पाकिस्तान के साथ एक न्यूक्लियर ट्रीटी करनी चाहिए टू काउंटर इंडिया। नाउ ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज है क्योंकि पाकिस्तान के अपने जो एटमी असासे हैं वो उनको नहीं पता कहाँ जा रहे हैं, लेकिन बांग्लादेशी अपनी होप लगा के बैठे हैं कि पाकिस्तान के साथ हम जो सो कॉल्ड इस्लामिक बॉम्ब है उसके अंदर एक एक अम्ब्रेला बना के हम बैठेंगे और पाकिस्तान से वो प्रोटेक्शन मांगेंगे। तो ये एक पहला तरीका है जो अगर आपको दे, देखने को मिलेगा। पाकिस्तान में भी काफी लोग बोलते हैं हमारे पास एटमी असासे हैं तो हम बड़े भारत को मतलब रगड़ देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो यही चीज अभी, यही लैंग्वेज बांग्लादेश से भी निकल के आ रही है। तो कहीं ना कहीं एक चीज हमको समझ में आनी चाहिए कि जो चीज इस चैनल पे बहुत लोगों ने और इंक्लूडिंग my self हमने बोली है कि साहब बांग्लादेश की हालत ये पहले से थी और शेख हसीना के टाइम पे the only thing that happened was ये थोड़ी सी कवर अप हो जाती थी, वो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट ट्रिक थी, थोड़ा डंडा डंडा मार के इन ऐसे ऐसे एलिमेंट्स को साइड में रखती थी। लेकिन at the end of it आपको एक चीज समझ में आनी चाहिए, जो एक डीएनए पाकिस्तान बांग्लादेश में छोड़ के गया था उसका इंपैक्ट आपको बड़ा क्लियरली आज दिखता है और ये कई आगे कई चीजों के साथ भी आपको दिखेगा। चीफ एडवाइजर साहब जो हैं मोहम्मद यूनुस, उनका <clears throat> एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा स्टेटमेंट आया है। वो जब यूएस की डेलीगेशन, जैसे मैंने आपको पिछले अपडेट में बताया था, वो जा रहे हैं बांग्लादेश मिलने के लिए, वो वहां पर पहुंचने से पहले उन्होंने भीख का कटोरा अपना साफ सूफ करके रेडी कर लिया और उन्होंने बोला कि साहब हमको आपसे सपोर्ट चाहिए to rebuild Bangladesh, to implement key reforms and to recover stolen assets. अब रिकवर स्टोलन एसेट्स की अगर आप बात करें तो ग्रामीण बैंक की भी थोड़ा थोड़ा सा रिकवरी होनी चाहिए, लेकिन क्या करें अभी वो तो चीफ एडवाइजर हैं तो उनके ऊपर कोई रिकवरी हो नहीं सकती। लेकिन ये उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया और ये अपील जो बनी ये उस मीटिंग जो एक हाई पावर्ड यूएस डेलीगेशन के साथ उस टाइम पे मीटिंग में भी हुई और उससे पहले भी हुई। और ये मीटिंग कल एक जमुना गेस्ट हाउस में, by the way Jamuna guest house थोड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि जमुना तो भारतीय नाम है यार, आप बांग्लादेशी क्या कर रहे हो, थोड़ा नाम चेंज करिए अपना। जैसे मैंने आपको बताया आपका नाम होना चाहिए ईस्ट पाकिस्तान। तो ये वहां पर उनकी मीटिंग हुई थी और यूएस की जो डेलीगेशन है उसका लीडर थे ब्रेंट नीमन, जो assistant secretary of US treasury department है, और दूसरे और यूएस के जो ऑफिशियल थे उसके अंदर जो regime change specialist Donald Lu साहब और ब्राइडन लिच साहब जो यूएस ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव है, Anjali Kaur deputy assistant administrator and Gerard Mason जो डायरेक्टर हैं यूएस ट्रेजरी डिपार्टमेंट के, ये सारे लोग वहां पर आए।
नाउ भीख का कटोरा तो बड़ी जोर से साफ सूफ करके एकदम रकाचक रखा हुआ था। अब यूएस ने बोला यार इतना इतना साफ सूफ करा है तो कुछ तो देना पड़ेगा। 202 मिलियन बांग्लादेश को कल ग्रांट हुए, 202.5 million dollars to be precise, कि ये बांग्लादेश की इंटरिम गवर्नमेंट को कल ग्रांट हुए हैं for for advancing development, empowering youth, strengthening democracy, governance, improve health and expand trade and economic opportunities to people. तो जरा इन चीजों के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, देखिए एडवांसिंग डेवलपमेंट। कैसी डेवलपमेंट, किस डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं? ये ऐसा कंट्री है जो अपने जितने भी इन्होंने डेवलपमेंट करी थी उसको खुद गटर में डालने की कोशिश कर रहे हैं। यूथ एम्पावरमेंट की अगर आप बात करें, आपको दिखेगा जिस तरह से इस्लामिज्म वहां पर फैल रहा है, तो एम्पावर तो ऑलरेडी हो ही रहे हैं और जिस जिस डायरेक्शन में ये लोग जा रहे हैं बहुत जल्दी यूएस को इसका टेस्ट बहुत अच्छी तरह मिलेगा। स्ट्रेंथनिंग डेमोक्रेसी की अगर थोड़ी सी बात करें तो साहब जो ये यूनिस साहब बैठे हैं as so called head of the government, he is illegally sitting there. क्यों? ये मैं नहीं बोल रहा, ये बांग्लादेश का अपना कॉन्स्टिट्यूशन बोल रहा है। कैसे बोल रहा है? एक कॉल लीक हुई, ये कॉल लीक हुई शेख हसीना की और उनके एक सपोर्टर के बीच में। अब ये बोला जाता है कि शेख हसीना की एक कॉल थी जब जो उन्होंने बांग्लादेश बांग्लादेश से जब छोड़ने के बाद भारत में बैठ के एक अपने सपोर्टर के साथ फोन करी और वो चीज लीक की गई। अब वो लीक इन्होंने अपने आप करी कि किसी ने कराई, ये स्टोरी बात की है और कभी बाद में बात करेंगे, लेकिन ये कॉल लीक हुई एंड उसके अंदर इन्होंने बड़ा, शेख हसीना ने अलेजिडली बड़ा क्लियरली बोला है कि साहब मैंने तो रेजिग्नेशन दिया ही नहीं। तो टेक्निकली यूनुस साहब इलीगली एक हेड ऑफ गवर्नमेंट बन के बैठे हैं, जबकि बांग्लादेशी गवर्नमेंट की, बांग्लादेश कंट्री की जो प्राइम मिनिस्टर है वो अभी भी शेख हसीना है। As a matter of fact अगर उनने रेजिग्नेशन दिया भी होगा, फिर भी जो सेक्शन 125 है इनकी कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके हिसाब से जब तक कोई नया प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होके आ नहीं जाता, तब तक जो पुराना प्राइम मिनिस्टर है that person remains as the prime minister of the country. तो ये होगी इनकी डेमोक्रेसी। उसके बाद यूएस ने पैसे दिए किसके लिए? Improve health and governance. अब हेल्थ तो भैया इतना इतनी बढ़िया है क्योंकि देखिए भारत को इन्होंने हिल्सा फिश बैन कर दी है, तो इनकी हेल्थ तो बहुत बढ़िया हो जाएगी, there is no question about it. And governance की बात करें तो यूनुस साहब को मैंने आपको बताया ही है, यूनुस साहब ने बड़े अच्छे अच्छे एडवाइजर्स जेल से रिलीज करे हैं जिनको 25-25 30-30 साल की सजा हुई थी और उनको रिलीज करके अपनी एडवाइजरी बोर्ड में यूनुस साहब लेने की कोशिश कर रहे हैं। इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज की थोड़ी सी अभी आगे जाके बात करेंगे, लेकिन ये जो ये जो पैसे दिए गए हैं ये एक अम्ब्रेला अग्रीमेंट है जिसके अंदर इकोनॉमिक एंड टेक्निकल असिस्टेंस जो साइन की गई थी 1974 में यूएस और बांग्लादेश के बीच में, जिसमें अभी तक आज तक 2024 तक 8 बिलियन डॉलर यूएसए बांग्लादेश को ऑलरेडी दे चुका है।
अब देखिए, मांग रहा है पाकिस्तान लेकिन मिला बांग्लादेश को। चलिए थोड़ा छोटा अमाउंट मिला, लेकिन क्या करें, भिखारी भिखारी जो देश है उसको एक दो रुपए भी मिल जाते हैं, वो बड़ा खुश हो जाता है। लेकिन यहाँ पर इसकी हालत ऐसी है कि भाई अगर आप देखिए, जिसका नाम हम बोल रहे हैं बांग्लादेश को अडॉप्ट करने के लिए, लेकिन मांग तो वो रहा है, मांग तो पाकिस्तान रहा है आईएमएफ से, मांग तो पाकिस्तान रहा है अमेरिकन गवर्नमेंट से, लेकिन पैसे मिल रहे हैं किसको? बांग्लादेश को। तो पाकिस्तान को कहीं ना कहीं ये सीखना पड़ेगा कि साहब उसका जो प्रोटेजे है उसने पैसे निकालने की पूरी जो तरकीब है पूरी तरह से मास्टर कर रखी है, लेकिन ये चीज पाकिस्तानी अभी तक नहीं सीख पाए क्योंकि आईएमएफ उनको अच्छे से लात मार मार के सीधा करने की कोशिश कर रहा है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी एक, एक सिचुएशन है। कैसे बना पाकिस्तान, इसके बारे में एक और चीज मैं आपको बताऊं। कल जैसे कल एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी खबर आई कि चीफ एडवाइजर जो इनके हैं यूनुस साहब, वो कल गए आर्मी हेडक्वार्टर्स के अंदर। अब ये देखिए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा चीज है। ये चीज आप सिर्फ पाकिस्तान में देखेंगे, जो हेड ऑफ गवर्नमेंट है वो जाके आर्मी हेडक्वार्टर्स में आर्मी चीफ से मिलता है। ये चीज आप पाकिस्तान में ही देखेंगे कि भाई आर्मी का जो एक, एक जर्नैल है उसके बलबूते पे पूरी गवर्नमेंट आज बांग्लादेश में चल रही है, और ये चीज हमको समझ में आनी चाहिए। तो अगर वो उठ के, अब भाई चीफ एडवाइजर हो यार, तुम आर्मी चीफ को बोलो आए तुमसे मिलेगा वो, मतलब आके सैल्यूट वलूट मारेगा, क्या तुम वहां पर रोते हुए जाते हो? तो this is something that should tell you कि भाई पाकिस्तान की जो डीएनए है वो अभी भी यहां पर है। All they would need right now is भीख, और जिस तरह से उनको भीख मिलनी शुरू हो चुकी है, अभी आईएमएफ से भी भीख मांगनी इन्होंने शुरू करी है, साढ़े चार बिलियन डॉलर इनको चाहिए, तो वो भी आगे चलेगा। मैंने आपको बोला था मैं इकोनॉमी के बारे में बात करूंगा। बांग्लादेश की इकोनॉमी चलती है गारमेंट के ऊपर, ठीक है। गारमेंट में से दो, दो सौ उन्नीस फैक्ट्रीज कल, कल के दिन में, परसों के दिन में बंद हो गई। ये बंद क्यों हुई? क्योंकि वर्कर्स अनरेस्ट हो रहे हैं और कहीं ना कहीं काफी हद तक एक, अब देखिए क्या होता है ना, एक खून लोगों ने चूस लिया है कि भाई अगर प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट करोगे तो जो आपको चाहिए होगा वो मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो गारमेंट के वर्कर्स हैं उन्होंने भी प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया, हमको ये चाहिए, हमको वो चाहिए, हमको ये चाहिए, हमको वो चाहिए, और पूरी तरह से इनकी फैक्ट्रियां भी बंद हो रखी हैं। ये बाय द वे फैक्ट्रीज जो हैं वो अलग हैं from the bigger factories like Raymond, like all the other big factories where भैया उन्होंने तो बोल ही दिया है हम तो बंद करके जा रहे हैं क्योंकि इस एनवायरनमेंट में हम काम नहीं कर सकते। एक ना एक आपको बताऊं, अभी तक पांच से छ-, सात लाख लोगों की नौकरियां ऑलरेडी जा चुकी है in the, in the garment sector, क्योंकि ये फैक्ट्रीज जो बड़ी-बड़ी, जो biggest factories in Bangladesh already बंद बंद करके वहां से गायब हो चुकी है। सो, जो दो, दो सौ उन्नीस फैक्ट्री, अ, बंद हुई, उसमें से, अ, छियासी फैक्ट्रीज इनडेफिनेटली बंद हो गई। उसके अंदर, अ, लेबर, लेबर एक्ट के चक्कर में उसको बंद हुई। वहां पर देखिए अब लेबर्स ने ऐसी ऐसी डिमांड्स करे एम्प्लॉयर से, एम्प्लॉयर ने बोला भैया माफ करो, हम लोग लेबर एक्ट वहां पर उसके अंदर, वहां बांग्लादेश के लॉज के अंदर एक लेबर एक्ट है जहां पर एक एम्प्लॉयर को इतनी पावर है कि भाई अगर ऐसा कुछ होता है तो वो अपनी पूरी यूनिट शट करके वहां से थैंक यू बोल के गायब हो सकता है। तो छियासी फैक्ट्रीज वहां पर गायब हो गई।
ठीक है, तो धीरे धीरे करके मैं, जैसे मैंने आपको बोला, इनकी जितनी भी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है वो जा रहा है। आप सबको ये तो पता ही है कि भाई भारत के अंदर ऑर्डर्स तो लेफ्ट राइट एंड सेंटर आ ही रहे हैं, तो ये चीज बड़ी ही इंटरेस्टिंग है। वहां पर कोई एक इंडस्ट्रियल पुलिस फोर्स का फोर्स का कोई एक्शन नहीं है, क्योंकि पुलिस बोलती है यार ऐसा है, हम लोग कोई एक्शन लेते हैं उसके बाद जूते हमको पड़ते हैं, आर्मी भी आके मारती है, पब्लिक भी आके मारती है, छोड़ो भाई इसके, हम लोग कोई एक्शन लेते ही नहीं। बहुत सारी फैक्ट्रीज भी हिट हो रही हैं क्योंकि पॉलिटिक्स, क्योंकि बहुत सारी फैक्ट्रीज ओनर्स जो थे अवामी लीग सपोर्टर्स थे। अब जितने अवामी लीग के सपोर्टर्स थे, नारायणगंज में एक फैक्ट्री थी या ढाका के पास एक कहीं फैक्ट्री थी जहां पर एक फैक्ट्री का जो ओनर था वो अवामी लीग का एक एमपी था, उसको जाके इन्होंने जलाया। एक बारी नहीं, दो बारी जलाया भैया, एक बारी जलाया, ठंडी होगी, जो भी बचा कुचा सामान था उसको भी जाके जला के आ गए। तो ये तो हालत है और ये तो माइंडसेट है। तभी मैं बोलता हूँ भाई साहब पाकिस्तान आप बन रहे हो, तो ऑर्डर तो जा ही रहे हैं, वो अलग चीज है, लेकिन यहाँ पर तो फैक्ट्रियां भी आप बंद कर रहे हो, तो ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग सी कहानी है। यहाँ पर हमारे देखिए भारत के अंदर कई कई बेवकूफ हैं जो बोलते हैं भाई बांग्लादेश ने ना हिल्सा फिश भारत की सैंक्शन लगा दी है तो बहुत हालत खराब है। यहाँ मैं दोबारा मेरे बंगाली जो दोस्त हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि एक जोर से आवाज उठाइए कि हमको ये गंदी सड़ी हुई बांग्लादेश की मछली नहीं चाहिए। एक टीना दास करके हैं, उन्होंने आर्टिकल लिखा है प्रिंट के अंदर, इंडिया टुडे के अंदर काफी सारे आर्टिकल्स आ रहे हैं जो लोग बोलते हैं भैया Bharat has been hit where it hurts. Bharat, Bharat really? आपको लगता है कि एक हिल्सा फिश, वो भी सिर्फ जो बंगाल के अंदर जाती है, जहां पर बंगाली लोग खुद बोल रहे हैं कि हमको नहीं चाहिए, उससे भारत को बहुत बड़ी हिट मिलती है। ये तो हमारे अंदर के हालत हैं, तो आप सोच लीजिए यहाँ पर भी काफी सारे पाकिस्तानी बैठे हुए हैं जिनका थोड़ा दिमाग लूज है। डेली स्टार के अंदर एक ऑपेड आया जो बड़ा इंटरेस्टेड है, इंटरेस्टिंग है। बाय द वे इनकी मीडिया बड़ी इंटरेस्टिंग है, अभी तक फ्री फ्री फंड में चल रही है, और ये जो इंटरिम गवर्नमेंट है इसकी भी पैंटे उतारती है। उन्होंने बोला कि साहब ये जो छह कमीशन इन लोगों ने बनाए, judiciary, police, election commission, administration, national corruption watchdog and constitution की जो कमीशन बनाए हैं, कमीशन तो आप बना लो, पब्लिक कॉन्स्टिट्यूशन तो कर लो, लेकिन आप इसको कुछ चेंज नहीं कर पाओगे क्योंकि आपके आपके इसके अंदर इतना दम ही नहीं है। ये मैं नहीं बोल रहा, ये डेली स्टार का एक ऑपेड बोल रहा है जो कल शाम को उनके उसके अंदर आया था। प्रॉब्लम मैंने आपको बताया जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन का है, जहां पर शेख हसीना का जो चक्कर है, मैंने आपको ये चीज बताया। लेटेस्ट खबर जो आई है, 64 डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं बांग्लादेश के अंदर, ढाका के अलावा 60 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर 10 से 12 घंटे की बिजली कटनी ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। सो 200 मिलियन डॉलर लेके पता नहीं क्या किस चूंडे में डालेंगे, क्योंकि भारत को ही इन लोगों को 1 बिलियन से ज्यादा डॉलर देने हैं। देखिए ये इनको आपको समझ में आना चाहिए कि भाई जो एक एक बड़ी बड़ी न्यूज ये आ रही हैं, ये धीरे धीरे कंबाइन होके बांग्लादेश के अंदर एक क्राइसिस बनेगी। बट जो सबसे क्रैकिंग न्यूज आई जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि बांग्लादेश ने बोला है कि साहब हम लोग 20,000 रोहिंग्या रेफ्यूजीज को रिलोकेट करने के लिए एक अग्रीमेंट साइन कर रहे हैं अमेरिका के साथ। तो जय हो, जय हो, जय हो।
ईस्ट पाकिस्तान अपने अपनी अपनी जो प्यारे प्यारे रोहिंग्या लोग हैं उनको अमेरिका की तरफ भेजेगा। और यहाँ पर मैं तो भगवान के साथ प्रार्थना करता हूँ कि कमला हैरिस आए ताकि ये बीस हजार लोग अमेरिकन सिटीजन बन के कमला हैरिस के साथ वहां पर काम करें। ये बहुत ही अच्छा चीज रहेगा। और ये स्टेटमेंट मेरे मन में से नहीं निकला, ये Foreign Affairs एडवाइजर हुसैन साहब जो हैं उनकी तरफ से निकला है। बांग्लादेश में इस टाइम पे इतनी हालत खराब है कि एक अंडे के ऊपर अंडे के ऊपर जो वहां पर काफी कंज्यूम होता है, काफी हद तक चक्कर चलना शुरू हो गया है, काफी हद तक प्राइस ऊपर नीचे जा रहा है, ये सब हो रहा है। तो गवर्नमेंट ने आके प्राइस सीलिंग लगा ली। अब देखिए जब आप प्राइस सीलिंग एक एक करके एक एक कमोडिटीज पे लगाते हो तो फिर क्या होता है, इकोनॉमिक शॉर्टेजेस बनती हैं और एक इन ये बोलते हैं ना एक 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 टेढ़ी मेढ़ी तरह के वो जो अन आर्टिफिशियल डिमांड या आर्टिफिशियल हॉल्ट क्रिएट किया जाता है ताकि होर्डिंग हो सके। सो भैया बांग्लादेश इस टाइम पे पूरी तरह से एक पाकिस्तान की तरफ जा रहा है, जो पाकिस्तान अपने आप को पिछले सत्तर साल में नहीं कर पाया, बांग्लादेश मेरे हिसाब से अगले सात सात महीने में कर देगा। तो यहाँ पर मैं कॉन्ग्रेचुलेशंस करना चाहूंगा बांग्लादेश उनके लोगों को। आप मेरे को जितनी मर्जी गालियां दे लीजिए, कोई मेरे को प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मेरे कमेंट्स में आप जो मर्जी लिख लीजिए, मेरे को कोई इशू नहीं है। अपने देश को देख लीजिए कहाँ किस तरफ जा रहा है और किस तरफ वो गेम होने वाली है। यहाँ पर मैं एक और छोटी सी अनाउंसमेंट करना चाहूंगा। मेरे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स आए हैं जो प्रूव करेंगे मेरी थ्योरी को कि गहरे राज्य ने ये रिजीम चेंज कराया है। यहाँ तक कि मेरे पास एक डॉक्यूमेंट में नाम तक आए हैं लोगों के जो जो उसमें इन्वॉल्व थे। एक आधा दिन वेट करिए, उसको मैं कंपाइल करके एक प्रेजेंटेशन बना रहा हूं, आपको पता ही है डेफ टॉक स्टाइल में, उसके बाद मैं आपके साथ वो शेयर करूंगा। बट जब तक के लिए अब से बांग्लादेश को हम बांग्लादेश नहीं ईस्ट पाकिस्तान के नाम से जानेंगे। Thank you so much for watching. ये वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं करा है। Most importantly share this with your friends and families. आप लोग आज दोपहर में हमसे ज्वाइन करेंगे गीता कोचर जी के साथ, जो हम बात करेंगे नेपाल के बारे में, क्योंकि नेपाल काफी टाइम से न्यूज से बाहर है। हमको अपने नेबरहुड पे काफी हद तक फोकस रखना पड़ेगा, क्योंकि देखिए आपको अभी समझ में आ रहा है कि जो गहरा राज्य और बाकी सब जो टेढ़ी मेढ़ी एंटी इंडिया फोर्सेस हैं वो भारत को अपने नेबरहुड में एंगेज करना चाहती हैं, ताकि भारत का जो एक एक्सपेंशन प्लान है, फिजिकल एक्सपेंशन नहीं, एक इन्फ्लुएंस एक्सपेंशन प्लान है, वो कहीं ना कहीं रोका जा सके। तो आज दोपहर में हम बात करेंगे गीता कोचर जी के साथ, और आज रात को आप सबके फेवरेट कर्नल जयरायना के साथ हम बात करेंगे, जो अपनी नई किताब के बारे में भी बात करेंगे और पाकिस्तान में जो एक बहुत मोटी डेवलपमेंट हुई है उसके बारे में बात करेंगे, जिससे हमको पता चलेगा कि साहब एक तरफ ईस्ट पाकिस्तान बन रहा है और दूसरी तरफ वेस्ट पाकिस्तान टूट रहा है। आप लोग इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं क्यूआर कोड या फिर PayPal या फिर सुपर स्टिकर सुपर चैट्स के साथ। जय हिंद, जय भारत।